गोविन्दा के ट्वीटर हेंडल से हर्याना में हो रही हिंसा पर एक ट्वीट क्या गया था अब गोविन्दा ने खुद सामने आकर उस पर सफाई दी है गोविन्दा ने कहा कि उनका Twitter ID हेक हो गया था उन्होंने इसकी शिकायत मुंबई साइबर क्राइम में की है गोविन्दा ने कहा कि वे विवास्पत मुद्दो पर बात नहीं करते हैं यहां तक कि वे Twitter का ज़्यादा इस्तेमाल भी नहीं करते हैं इसलिए ये सवाली नहीं उठता कि उन्होंने ऐसा कुछ कहा हो। गोविंदा ने कहा कि उन्हें राजनीती छोड़े 18 साल हो गए। इसलिए ये सब करके वे पॉलिटिक्स में दोबारा नहीं कुदना चाते। गोविंदा 2004 से 2009 के बीच कॉंग्रेस से सांसत रह चुके हैं। दरसल हर्याना के नूमें 31 जुलाई को विश्वे हिंदू परिश्यत ने ब्रजमंडल यात्रा निकाली थी। दोपर एक बज़े यात्रा बढ़कली चोक पर पहुँची तो कुछ लोगों ने पत्थराओ कर दिया। यहीं से हिंसा की शुरू आत हुई। इस हिंसा में भारी अगजनी हुई। कई गाड़ियों को फूग दिया गया। कई लोगों ने अपनी जान भी गवा दी। इस हेक अकाउंट से हर्याना हिंसा का एक वीडियो शेर का लिखा गया। हम लोग कहां आ गए। उन लोगों को शर्म आनी चाहिए जो अपने आपको हिंदु कहते हैं। और फिर ऐसी हरकते करते हैं। अमन और शांती बनाएं। हमारा देश लोगतंतर से चलता है नकी ताना शाहि से। इस ट्विट के आने के बाद लोग गोविंदा को ट्रोल कने लगे। कई सोशल मीडिया यूजर्स ने बिना सचाई जाने गोविंदा को एक तरफा सोच का आदमी करार दे दिया। अब गोविंदा ने इंस्ट्राग्राम पर वीडियो शेर कर सब दूद का दूद और पानी का पानी कर दिया है। उन्होंने कहा हर्याना से रिलेटेड मैंने कोई ट्वीट नहीं किया। मैं पिछले कई साल से ट्वीटर पर एक्टिव भी नहीं हूँ। हो सकता है चुनाओ का समय आ रहा है तो किसी ने समझ लिया हो कि मैं किसी पार्टी से आगे आ रहा हूँ। हाला कि ऐसा नहीं है, मैं कभी भी ये सब डिसकस भी नहीं करता हूँ इसी के साथ बने रहे हैं राजनम दुनिया के साथ धनिवा